Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देख रहे हैं असाइनमेंट नंबर थर्टी नाइन। ये है observational report on community mental health centre. ये आपका psychiatric नर्सिंग का observational Report है और किस पे है? Community mental health centre पे। तो जहाँ पर भी आपकी Community Mental Health Center पे ड्यूटी लगती है, पोस्टिंग आपकी लगाई जाती है एक दिन की, दो दिन की, तो वहाँ का आपको सारा observational Report तैयार करना होता है। एक लेआउट स्ट्रक्चर आप बनाओगे और सारा वहाँ का लिखोगे, वहाँ आपने क्या क्या देखा, क्या क्या डिपार्टमेंट देखिए, कौन कौन सी सर्विसेज वहाँ पे थी, ये सब कुछ आपको लिखना होता है। इसमें सबसे पहले तो आप Community Mental Health Center का नाम लिखोगे, जहाँ पे आपकी पोस्टिंग लगती है वो वाला आप नाम लिखना। इसमें जैसे लुधियाना में है, लेकिन आपका जैसे कहीं और लगता है तो वो आप नाम लिखोगे, अपना डेट लिखना है जब आप वहाँ पे विजिट करते हो। वो सेंटर कहाँ पे है उसका थोड़ा सा एड्रेस लोकेशन लिख देना है। तो ये तो जैसे मेन हाईवे बस स्टैंड के आसपास था, लेकिन आपका जहाँ पे था आपका वो वाला एड्रेस यहाँ पे जाएगा। ए फोर शीट पे बना रहे हो तब भी आप ऐसे ही बनाओगे। और बाकी ये rsreevani की मेंटल हेल्थ रिकॉर्ड बुक है तो उसका फॉर्मेट तो ऐसा ही रहने वाला है। ए फोर शीट पे भी आपका एक कुछ इस तरह से बनने वाला है। तो इसमें देखिए नेक्स्ट है when, where and how did the institution originate. वो कब से बना है, कब वो यानी कि स्टार्ट हुआ था Community Mental Health Center, उसका ईयर वगैरह आपको बता देना है, किस लिए था वो, ये लिखना है। तो इसमें लिखा है the institution originate in the 2011, ग्यारह में, 2011 में वो बना है for prevention of all type of mental illness from the community, ताकि मेंटल इलनेस वगैरह ना हो कम्युनिटी वाले एरिया में, उसको प्रिवेंट करने के लिए और मेंटल इलनेस के बारे में जानकारी देने के लिए ये था। नेक्स्ट है इसमें list the objective of community mental health centre. वो जो सेंटर है उसके मेन गोल ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ये है prevention of mental illness, prevent all type of infection, brain syndrome, assessment of the area, record and reporting. तो ये इसके ऑब्जेक्टिव हैं, यानी कि ये इनका मेन गोल है, ऑब्जेक्टिव जिनको ये अचीव कर रहे हैं कि हमें मेंटल इलनेस को होने से रोकना है, कोई तरह का इन्फेक्शन ना हो, क्योंकि उससे भी फर्दर फिर मेंटल इलनेस होने के आगे चांसेस बन जाते हैं ब्रेन सिंड्रोम के बारे में। वो गोल इनका रहेगा कि ये सब पता करना है, असेसमेंट करना है एरियाज़ का कि कहीं पर कोई मेंटल इलनेस तो नहीं है, कोई मेंटल प्रॉब्लम तो नहीं है एडोलोसेंट में या फिर अडल्टहुड में, किसी में भी रिकॉर्ड रिपोर्ट करना है। नेक्स्ट है list various services provided by the centre. ये जो सेंटर है कम्युनिटी मेंटल हेल्थ का, सर्विस कौन सी दे रहा है ये, ये असेसमेंट करता है, ड्रग्स प्रोवाइड करता है, हेल्थ सर्विसेज भी दे रहे हैं, care and treatment, record reporting, ये मेन इनकी सर्विसेज हैं। शॉर्ट में लिखा है ये तो, पर ये सारी चीज़ें ही दे रहे हैं। इसके आगे आप फर्दर समझ सकते हो कि ये सारी चीज़ें हैं। असेस कर रहे हैं वो पूरा मेंटल हेल्थ को, फिजिकली चेक कर रहे हैं और फिर मेंटली भी चेक कर रहे हैं, ड्रग्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं, हेल्थ से रिलेटेड जो सर्विसेज देनी चाहिए वो दे रहे हैं, ट्रीटमेंट दे रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं जो उन्हें प्रॉब्लम देखने में आ रही है।
नेक्स्ट है mention various department existing in the centre. अब आपकी पोस्टिंग कहीं लगती है Community Mental Health Center में, वहाँ आपने कौन कौन से डिपार्टमेंट देखे वो भी आपको लिखना होगा, क्योंकि एक रिपोर्ट आप तैयार कर रहे हो, एक असाइनमेंट तैयार कर रहे हो mental health community mental health centre की। तो वहाँ पर है हर डिपार्टमेंट, ड्रग स्टोर। ये जो डिपार्टमेंट आपको अजीब सा लग रहा होगा तो यहाँ पर आप रिसेप्शन वाला डिपार्टमेंट जो होता है वो भी लिख सकते हो, जहाँ पे गैदरिंग करते हैं, पीपल आते हैं और बैठते हैं, सिटिंग उनकी होती है, वेटिंग एरिया जैसे होता है ना उस टाइप से। और फिर वहीं से उनका, अ, उनको जो है काउंसलर के पास या साइकोलॉजिस्ट के पास, साइकेट्रिस्ट के पास भेजा जाता है, वो ये लिखा गया है। तो हर डिपार्टमेंट जहाँ पर सारे लोग आकर, जो कम्युनिटी के एरिया के लोग हैं, पीपल हैं, पेशेंट्स हैं, वो आएंगे। नेक्स्ट ड्रग स्टोर भी है वहाँ पे, वार्ड्स भी हैं, रिकॉर्डिंग एरिया भी है और health and mental illness department भी है। तो ये अलग-अलग डिपार्टमेंट वहाँ पर हैं। और आपकी, आप जैसे पोस्टिंग आपकी अगर लगाई जाती है ऐसी किसी जगह में, तो आपको वो देख कर नोट करना है कि आपने वहाँ पे कौन-कौन से डिपार्टमेंट देखे हैं। Draw the organisational structure of the centre. एक स्ट्रक्चर तैयार करना है अब आपको वहाँ का। तो वो जो स-, ये वो स्ट्रक्चर तो नहीं है, ये वो स्ट्रक्चर नहीं है, स्ट्रक्चर अभी मैं दिखाऊंगी आपको आगे है वो। तो उससे पहले थोड़ा सा लिखा हुआ है यहाँ पे, वो देख लीजिए। There are various facility provided provides under the community mental health centre and assessment of mental diagnosis like depression, stress, schizophrenia, mania, neurosis. तो जो मेंटल हेल्थ सेंटर है वो कम्युनिटी का, वहाँ पे असेस किया जाता है, मेंटल डायग्नोज किया जाता है, Depression को, सिजोफ्रेनिया, मेनिया, न्यूरोसिस, स्ट्रेस, इन सारी चीज़ों को देखा जाता है वहाँ पे। फिर अब आगे जो है वो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है। ये तो ये बताया गया है कि किसके अंडर वो आया है, क्या रूल्स वहाँ पे फॉलो होते हैं, ये बता रहे हैं। ये वो सेटअप यहाँ पे नीचे बनाया हुआ है। What are the staffing pattern and duty timing for the nurses. जैसे नर्सेज हैं उनका वहाँ पे टाइम बताना है, तो आठ से पाँच बजे तक का वहाँ पे टाइम है, पाँच बजे वो बंद हो जाता है। यहाँ पे ये सेटअप बनाया गया है, फिजिकल सेटअप है पूरा, जैसे कि ऑर्गेनाइजेशनल, अ, रिपोर्ट है आपकी ये, तो उसमें सेटअप तो बनाना ही होता है हर उसमें, तो यहाँ पर बना दिया गया है वो सेटअप। इसको मैं थोड़ा सा आपको छोटा करके दिखाती हूँ ताकि आपको सारा ही दिख जाए। ये, ये वो सेटअप है।
तो इसमें क्या है, देखो यहाँ से एंट्री हो रही है और यहाँ पर स्टाफ के लिए है, यहाँ पे इनका ड्रग का डिपार्टमेंट है, यहाँ पे मेल और फीमेल वार्ड है, उससे ऊपर में यहाँ पे रिकॉर्ड रूम है, यहाँ पे लैब है, यहाँ मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन करते हैं। तो ये सारा पूरा का पूरा है। ये जो स्टाफ का है इसी में सारा जितना भी स्टाफ होगा वो सारा इसी एक ही कमरे में होगा। और आपके यहाँ जैसे ड्यूटी में आप जाते हो, आपकी ड्यूटी लगती है, आप उसके अकॉर्डिंग बनाने की ट्राई करना ताकि वो ज़्यादा सही लगेगा। क्योंकि फिर लास्ट में ब्रीफ में आपको अपना एक्सपीरियंस लिखना है कि आपने वहाँ से क्या सीखा, आपको क्या नॉलेज वहाँ से अचीव हुई है। जैसे कि इसमें लिखा है I learning a various things from the institution and prevention of the mental illness. जो आपने सीखा है वो आपको शॉर्ट में थोड़ा सा लिख लेना है। तो ये आपका था आज का असाइनमेंट, rsreevani की मेंटल हेल्थ रिकॉर्ड बुक का है ये, ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट है ये Community Mental Health Center की। रिक्वेस्टेड वीडियो है, बताना ज़रूर कैसी बनी है, कैसा आपको लगा। कुछ आपको इसमें स्पेलिंग ही गलत लगती है ना तो वो ठीक कर लेना, राइटिंग प्रॉब्लम होती है इसलिए मैं पढ़ के बता देती हूँ। Okay, thank you. Next video में जल्दी लाने की ट्राई करूँगी।